जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, जो व्यक्ति माता काली का ये उपाय करेगा उसके घर में माता काली विराजमान होंगी। जी हाँ भक्तों, अगर आप चाहते हैं कि माँ काली आपके घर में विराजमान हो तो आप लोगों को ये एक उपाय करना पड़ेगा, जो उपाय मैं बताऊंगी। और जो काम आप बोलोगे माँ काली से, माँ काली वही काम करेगी। अब चाहे आप उनसे अच्छा काम कराओ, चाहे कैसा भी काम कराओ, माँ काली आपके एक कहने से काम करेगी जब आप माता काली का ये महा उपाय करेंगे। तो जो उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ ये आज तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा। और मैं ये भी कहूँगी, जो माली माँ काली के जितने भी भक्त हैं, चाहे वो सात्विक रूप में पूजते हो या फिर तामसिक रूप में, जिनका गुरु हो ना भी हो, तो सभी भक्तों को ये माता काली का उपाय ज़रूर करना चाहिए। इस उपाय को करने से ही माता काली हमारे घर में विराजमान होती है। जब तक हम इस उपाय को नहीं करते हैं तब तक माता काली क्या कोई भी देवी देवता हमारे घर में कदम नहीं रखता है और हमारे कोई भी कार्य सिद्ध नहीं करता है। तो अगर आप चाहते हैं कि माँ काली आपके घर में विराजमान हो और माँ काली आपके एक कहने से वो काम करे जो आप कराना चाहते हैं और जो आप माँ काली से कहना मतलब करवाना चाहते हैं अपना काम, वही काम माँ काली आपका करेगी और आपके घर में माँ काली हमेशा के लिए विराजमान हो जाएगी। और आप एक अच्छे समय पे, आपका समय आने पे माँ काली के आप एक अच्छे भगत भी बन पाएंगे और माँ काली के नाम से आप लोगों को पूरी दुनिया जानेगी। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ ही बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूं, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो आज के समय में माँ काली के हर एक भक्त चाहते हैं कि माता उनके घर में आए, उनके घर में माता विराजमान हो और जो वो माता से हाथ जोड़ के मांगे वही माता उनको दे। ये चीज़ जो है आज के समय में हर भक्त चाहते हैं। लेकिन आपको ये तो पता है कि माँ काली सबका उद्धार करती है, माँ काली सबके घर में विराजमान होती है, लेकिन ये नहीं पता कि भाई जब देवी देवता की हम पूजा कर रहे हैं, चाहे वो कोई भी देवी देवता हो या फिर भगवान हो, तो हमें उससे अपने कार्य कैसे कराने चाहिए, हमारे कार्य वो देवी देवता कैसे करता है, इस चीज़ के बारे में आपको बिल्कुल नॉलेज नहीं होती है, जिस वजह से आप मार खा जाते हैं। और फिर यही देवी देवता जब आपके कार्य नहीं करते तो आप दर दर भटकते हैं, जैसे भक्तों के पास, तांत्रिकों के पास, जहाँ चौकी दरबार लगाए जाते हैं, वहाँ तक भी जाते हैं, लेकिन वहाँ तक जाने के बाद भी आपके कार्य नहीं बनते हैं। कोई भी काम माता आपका करती नहीं है। आप बहुत मनोकामना मांगते हैं, अरदास भी लगाते हैं, अर्जी भी लगाते हैं, सब कुछ कर लेते हैं, लेकिन इतना कुछ करने के बाद भी आपके कार्य माता सिद्ध नहीं करती है। तो जब आप ये उपाय करेंगे नहीं तो माता आपके कार्य कैसे सिद्ध करेगी? ये जो उपाय बताने जा रही हूँ माँ काली के हर भक्त को करना चाहिए। जो आज के समय में भक्त लोग हैं माँ काली के, जो तांत्रिक लोग हैं, वो माँ काली के भक्त ऐसे ही बन के नहीं बैठे हैं। उन्होंने सबसे पहले अपने घर में माता को विराजमान करा, ठीक है। माँ की पूजा पाठ कर कर के माँ को भोग प्रसाद चढ़ा चढ़ा के माता को उन्होंने प्रसन्न करा। और जब माता प्रसन्न हुई तो माता ने उनके एक कहने से हर काम करे, चाहे वो अच्छे काम हो चाहे वो बुरे काम है। तो अब आपको बताती हूँ ये उपाय कैसे करना है। वैसे छोटा सा उपाय है, आप नॉर्मल तरीके से कर सकते हैं, इसमें ज़्यादा कोई पैसा नहीं खर्च होने वाला, ज़्यादा कोई कठिनाई आपके लिए नहीं है। इस उपाय को करने के लिए आप लोगों को अपने घर में कुछ चीज़ें हैं जो माता काली को शनिवार के दिन और मंगलवार के दिन चढ़ानी होती है, जैसे कि सूखा गोला, ठीक है, मीठा पान, नींबू, जायफल, लौंग, बतासे, नींबू की माला, पांच पेड़े और इंग्लिश की शराफ पौआ, ठीक है। ये चीज़ें हैं जो आप लोगों को माता को अपने घर में शनिवार के दिन और मंगलवार के दिन ज़रूर चढ़ानी चाहिए। लेकिन मंगलवार के दिन अगर आप माता को सात्विक में पूजते हैं तो आप शराब ना चढ़ाएं मंगलवार के दिन। अगर आप तामसिक में पूजते हैं, आपके घर में माता तामसिक रूप में पूजती है, तो आप मंगल को भी शराब माता काली को चढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो ये जो उपाय है ये आपको शनिवार के दिन और मंगलवार के दिन ज़रूर करना चाहिए। माँ काली के सभी भक्तों को करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि माँ काली के जो जो पूजा पाठ करते सिर्फ वही करेंगे, जिनका गुरु होगा वही करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। जितने भी काली माँ के भक्त हैं उन सभी भक्तों को माँ काली को ये चीज़ें चढ़ानी चाहिए शनिवार के दिन और मंगलवार के दिन। ये चीज़ें चढ़ाने से ही माता प्रसन्न होती हैं और माँ आपके घर में विराजमान होने लगती है। जब आप ये चीज़ें चढ़ाना शुरू कर देंगे तो आप खुद चमत्कार देखेंगे, माता आपके घर में विराजमान होने लगेगी, आपको अपने रूप में दर्शन देने लगेगी, अपने रूप में दिखने लगेगी, आपसे बात करने लगेगी, आप जो कार्य बोलेंगे वही माँ काली करने लगेगी। जब आप माता काली को शनिवार मंगलवार के दिन ये चीज़ें चढ़ाना शुरू कर देंगे। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। अगर कुछ पूछना है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय।